आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे प्लांट के बारे में बताऊंगी जिसको आप अपने घर की बालकनी और घर की खिड़की में रख सकते हैं, जो कम धूप में चलते हैं और पानी और मिट्टी दोनों में लग जाते हैं और छोटे छोटे पॉट में आप उनको लगा सकते हैं। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो सबसे पहले प्लांट है ये सिंगोनियम। सिंगोनियम ऐसा प्लांट है जो मिट्टी में और पानी में चल जाता है और छोटे से छोटे पॉट में लग जाता है और ये वाला प्लांट आपकी बालकनी के लिए और खिड़की के लिए बेस्ट है। तो इसको कम धूप की ज़रूरत होती है और ज़्यादा केयर की डिमांड नहीं करता, पानी भी इसको कम ही देना होता है। तो अगर आपके पास छोटी सी बालकनी है तो उसमें आप रख सकते हो। अगर आपके पास जगह नहीं है तो आप इसको खिड़की में भी छोटे से छोटे पॉट में लगा के रख सकते हैं, या फिर आप इसको पानी में किसी ऐसे बोतल में या फिर कोई भी छोटा सा पानी का कोई ऐसे कंच का ऐसे ये हो तो आप इसमें भी लगा सकते हैं। तो ये पानी में भी आसानी से ग्रो हो जाता है और हमेशा हरा भरा बना रहता है। सेकंड प्लांट है ये जेड। जेड प्लांट को आप छोटे से छोटे पॉट में हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। ये वाला प्लांट आपकी बालकनी के लिए और आपकी खिड़की में रखने के लिए बेस्ट है, क्योंकि ये छोटे छोटे पॉट में लग जाता है। छोटी छोटी बोटल्स को भी आप कट करके उसमें भी इस प्लांट को लगा सकते हैं और अपने घर की किसी भी खिड़की में हैंग कर सकते हैं या खिड़की में ऐसे रख भी सकते हैं। और Balcony garden है तो उसमें भी आप इसको हैंग करके लगा सकते हैं। तो ये परमानेंट प्लांट होता है, कटिंग से इजीली लग जाता है। तो ये वाला प्लांट ऐसा है कि छोटे-छोटे इसको कबाड़ में या कहीं भी छोटे-छोटे पॉट में आप लगा सकते हैं। तो ये छोटा सा ही मैंने इस मिठाई के डब्बे में लगा के यहाँ पे इसको हैंग किया हुआ है। तो ये वाला प्लांट भी आप अपनी खिड़की में या बालकनी के गार्डन में रख सकते हैं। अगर छोटा सा अपना कॉर्नर तैयार करना है तो इस प्लांट को आप ज़रूर लगाएं। और इसकी ये भी खासियत है, ये भी पानी में लग जाता है। तो छोटी-छोटी कटिंग को अगर आप पानी में रख देंगे तो 10 दिन के अंदर ही इसकी रूट्स डेवलप हो जाती हैं। तो ये मैंने पानी में ही लगाया है और ये मेरा डीआईवाई प्लांटर है। मैंने एक वीडियो में ये शेयर भी किया हुआ है कैसे मैंने इसको बनाया है, तो आप वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। तो ये जेड प्लांट है, ये छोटे-छोटे पॉट में लग जाता है। और ये जो वॉलपुट्टी डक फैमिली है इसको भी मैंने बनाया है, इसका भी वीडियो चैनल पे है, तो इसका भी आप देख सकते हो मैंने ये कैसे बनाए हैं और किस चीज़ से बनाए हैं, देख सकते हैं। थर्ड प्लांट है ये वांडरिंग जू। वांडरिंग जू भी बहुत ही प्यारा प्लांट है, ये भी छाया वाला प्लांट है, यानी कम धूप में चलता है और इसकी भी कटिंग लग जाती है। ये भी परमानेंट प्लांट है और इजी टू ग्रो है। छोटी सी कटिंग कहीं पे भी लगा दो और छोटे-छोटे कप में, छोटे-छोटे पॉट में भी इसको आप लगा सकते हैं। तो ये भी छोटे-छोटे पॉट में और पानी में भी लग जाता है, तो इसको भी आप अपनी Balcony garden में या खिड़की में कहीं पे भी लगा के रख सकते हैं। अगर स्पेस कम है तो ये वाला प्लांट बेस्ट है। इसको आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा के अपने Balcony garden में हैंग भी कर सकते हैं। तो छोटा सा कॉर्नर तैयार करना है, Balcony garden है या खिड़की है तो आप वहाँ पे रख सकते हैं।
फोर्थ प्लांट है ये रियो का। रियो भी बहुत ही प्यारा प्लांट है और छोटे छोटे पॉट में आप इसको लगा सकते हैं। हैंगिंग बास्केट में भी लगाकर अपनी बालकनी में इसको हैंग कर सकते हैं या छोटे से ही कोई कप में भी आप इसको लगा सकते हैं। छोटे पॉट में, चाय वाले कप में भी ये लग जाता है और उसको लगा के आप अपने घर के खिड़की में या कहीं भी जैसे आपकी कोई डेकोरेट की जगह है उसमें भी आप इसको रख सकते हैं। तो ये भी बहुत ही अच्छा प्लांट है। सिक्स्थ प्लांट है ये स्नेक प्लांट। तो ये ड्वार्फ वैरायटी का स्नेक प्लांट है। एयर प्योरीफाई स्नेक प्लांट है। ये हवा को शुद्ध करता है और घर की बालकनी के लिए और घर में खिड़की पे रखने के लिए ये वाला प्लांट तो बेस्ट है। इसको आप कटिंग से पानी में भी लगा सकते हैं और छोटे छोटे पॉट में ये इजीली लग जाता है। कम पानी देना होता है, ज़्यादा केयर की डिमांड भी नहीं करता और ऑक्सीजन से भरपूर होता है। तो स्नेक प्लांट को तो आपने अपने घर के खिड़की में और बालकनी में ज़रूर रखें। सेवन्थ प्लांट है ये क्रोटोन। क्रोटोन भी बेहद ही खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट है, कलरफुल पत्तियाँ होती हैं इसकी और इसको तो आप अपने गार्डन में लगा भी सकते हैं और बालकनी के लिए तो ये बेस्ट होता है और छोटे छोटे पॉट में भी इसको आप लगा सकते हैं। तो अगर आपको पानी में लगाना है इस वाले प्लांट को तो आप अपने घर की खिड़की में पानी में लगा के रख सकते हैं और अगर आपको इसको बालकनी में लगाना है तो छोटे से कोई भी बढ़िया से शेप में प्लांटर लेकर आप इसमें लगा सकते हैं। तो ये भी बहुत ही प्यारा डिफरेंट डिफरेंट पत्तियों वाला, कलर वाला परमानेंट प्लांट होता है। इसको भी आप अपने बालकनी के लिए लगा सकते हैं।
एट्थ प्लांट है ये कोलियस। कोलियस भी बहुत ही खूबसूरत पत्ती वाला प्लांट है।
और छोटे से पोट में यानी चार पाँच इंच के पोट में या छोटे छोटे कप में भी आप इसको लगाकर अपने घर की खिड़की में रख सकते हैं। ये भी कम केयर में चलता है, कम धूप में चलता है, कम पानी में चलता है और Balcony गार्डन के लिए तो ये वाला प्लांट बेस्ट होता है क्योंकि इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो कलरफुल होती हैं और हमारे गार्डन को रंगीन बनाने के लिए ये वाला प्लांट तो आप ले ही सकते हैं। और छोटी सी जगह में ही ये लग जाता है, छोटे छोटे पोट में लग जाता है और इसको ज़्यादा केयर की डिमांड भी नहीं होती, थोड़े थोड़े पानी में चल जाता है। खाद इसको साल में दो बार दे सकते हैं बस। नाइन नंबर पे है ये मनी प्लांट। मनी प्लांट तो बहुत ही प्यारा प्लांट होता है। इसकी बहुत सारी खासियत होती हैं। एक तो इसको कटिंग से लगा सकते हैं और इसको मिट्टी में भी लगा सकते हैं, पानी में भी लगा सकते हैं। कम केयर में चलने वाला परमानेंट प्लांट है और ये छोटे छोटे बोतल में, छोटे कप में भी लग जाता है। इसको ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत नहीं होती और इससे हम डेकोरेट की चीज़ें भी बना सकते हैं, यानी मनी प्लांट से अपने गार्डन को डेकोरेट करके भी सजा सकते हैं। तो आप इसको कहीं पे भी लगा के रख सकते हैं, छोटी छोटी पोट में लगा कर आप इसको खिड़की पे भी रख सकते हैं और इसमें बहुत सारी वैरायटी भी आती हैं। तो ये फ़ोटोज़ आपको ग्रीन में मिल जाता है, थोड़ा सा गोल्डन फोटोज़ में मिल जाता है और मार्बल फोटोज़ में भी मिल जाता है।
टेन नंबर पे है ये ड्रेसिना, ये भी बहुत ही प्यारा प्लांट है, छोटे छोटे पॉट में लग जाता है। इसको आप अपने घर की खिड़की में रख सकते हैं या बालकनी में रख सकते हैं। तो ये भी इंडोर वाला ही प्लांट है, कम धूप में और कम पानी में चलता है। तो फ्रेंड्स, जो मैं आपको ये प्लांट दिखा रही हूँ, ये सभी कम धूप में और कम पानी में चलने वाले बालकनी के लिए ही प्लांट है। इनको आप अपने घर की खिड़की में भी लगा सकते हैं। तो ये डिवाइड होते रहते हैं, छोटे छोटे कटिंग से भी लग जाते हैं। इनको आप पानी में और मिट्टी में दोनों में लगा सकते हैं। तो ड्रेसिना को छोटे से पॉट में लगाकर और डेकोरेट करके अपनी बालकनी में रख सकते हैं। ट्वेल्व नंबर पे आते हैं सेकुलेंट प्लांट। तो सेकुलेंट प्लांट में तो बहुत सारी वैरायटी आती हैं। जेड प्लांट भी सेकुलेंट प्लांट में आता है। लक्ष्मी कमल हो गया और कैक्टस हो गए, बहुत सारे सेकुलेंट प्लांट होते हैं। और ये कई तो एक पत्ती से ही ग्रो हो जाते हैं, कटिंग से भी ग्रो हो जाते हैं। तो ये वाले प्लांट भी कम धूप में चलते हैं। छोटे छोटे पॉट में आप इनको लगा सकते हैं, घर के खिड़की में या बालकनी में इसको आप रख सकते हैं। थर्टीन प्लांट है ये लकी बम्बो। ये तो मिट्टी में भी लग जाता है और पानी में भी लग जाता है। तो पानी में लगा के इसको आप अपने घर की खिड़की में रख सकते हैं। लो लाइट प्लांट है, कम धूप में और कम पानी में चलता है, तो पानी में भी लगा सकते हैं इसको आप और मिट्टी में भी लगा सकते हैं। तो ये भी परमानेंट प्लांट है। फिर नेक्स्ट और लास्ट प्लांट है ये टर्टल वाइन। हमारी अगर बालकनी तैयार कर रहे हैं हम तो हैंगिंग बास्केट तो बहुत ही ज़रूरी होते हैं और हैंगिंग बास्केट के लिए टर्टल वाइन बहुत ही बेस्ट प्लांट होता है। तो इसको आप छोटी छोटी कटिंग से हैंगिंग बास्केट में लगाकर अपनी बालकनी में हैंग कर लो। ये बहुत ही प्यारे दिखते हैं और छोटे छोटे पॉट में छोटे छोटे जैसे मैंने ये बोटल्स के डीआईवाई बना रखे हैं, इनमें आप लगा सकते हैं। तो डेकोरेट के लिए भी आप कोई मार्केट से पॉट ला सकते हैं या घर पे ही कुछ भी कबाड़ से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं जो आपके साथ ये प्लांट शेयर किए आपको कैसे लगे? अगर अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर हो तो सब्सक्राइब करें। Thank you friends.